नमस्कार, मैं Sabkishiksha में आपका बेहद स्वागत करती हूँ। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूँ कि R T E right to education यानी कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत हुए दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में दाखिले के बाद अगर माता पिता को या बच्चों को स्कूल से कोई शिकायत है तो वह वे शिकायत कहाँ दर्ज कर सकते हैं। यह बात बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपकी जो भी शिकायत है पहले उसे स्कूल से जाकर बात करें, स्कूल में जाकर बात करें कि हो सकता है कहीं कोई गलतफहमी तो ना हो। शिकायत दर्ज करने का आखिरी विकल्प रखें। तो चलिए अब जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा www.edudel.nic.in की ऑफिशियल वेबसाइट पर। फिर वहाँ जब आप सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ उल्टे हाथ में एक ऑप्शन है ग्रीवेंसेस का, तो आप इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो ये देखिए अब यहाँ पर जो है ये तीन ऑप्शंस आ गए हैं, entry of grievance, reprint of grievance और स्टेटस ऑफ ग्रीवेंस। तो एंट्री ऑफ ग्रीवेंस पर जाकर आप सबसे पहले जो है अपनी शिकायत दर्ज करेंगे। ग्रीवेंस का मतलब होता है शिकायत, और फिर रीप्रिंट ऑफ ग्रीवेंस का मतलब है कि आपने जो भी शिकायत दर्ज करी है आप उसको प्रिंट कर सकते हैं। और फिर स्टेटस ऑफ ग्रीवेंस का ये मतलब है कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपकी शिकायत को जो है सुना जा रहा है या नहीं, या उसके ऊपर काम किया जा रहा है या नहीं। तो सबसे पहले जो है एंट्री ऑफ ग्रीवेंस पर चलते हैं। यहाँ पर आपको जो है फॉर्म तरीके से भरना होगा। तो ये देखिए, तो सबसे पहले तो इन्होंने एक बात कह रखी है कि आपको जो है माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर पर इसका इस्तेमाल नहीं करना है, आप और किसी भी अन्य ब्राउज़र पर इस्तेमाल कर सकते हैं, Mozilla, Firefox, Google Chrome etcetera. तो मैं अभी इसे क्रोम पर चला रही हूँ, मैं आशा करती हूँ कि आप भी क्रोम पर ही चलाएंगे। तो date of registering the complaint तो खुद ही लिखी आ रही है। फिर अब वो पूछ रहे हैं कि ये कंप्लेंट जो है आप किसी एनजीओ के तरफ से जो है रजिस्टर करवा रहे हैं या अपने सेल्फ करवा रहे हैं। तो अगर कोई एनजीओ आपके साथ है तो आप येस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आप नो पर क्लिक कर देंगे। अब जो इन्होंने सवाल पूछा है वो ये पूछा है कि जो कंप्लेंट कर रहा है वो कौन है, यानी कि आपको अपना खुद का नाम लिखना है कि आप बच्चे के माता हैं, पिता हैं, या आप जो भी बच्चे के लगते हैं आप अपना नाम लिखेंगे जो कंप्लेंट दर्ज कर रहा है। फिर नीचे जो है आपको बच्चे का नाम लिखना है, तो बच्चे का नाम जो है वो जो भी आपके बच्चे का नाम है आप वो लिख सकते हैं। मैं अभी यहाँ पर जो है खुशबू नाम डाल रही हूँ। फिर उसके बाद लिखा है रिलेशन ऑफ द चाइल्ड, तो अगर बच्चा आपका बेटा है तो आप यहाँ पर सन लिख देंगे, एस ओ एन, और अगर बच्ची आपकी बेटी है तो आप डॉटर लिख देंगे, जैसे कि मैं लिख रही हूँ daughter, D A U G H T E R. फिर आपको जो है एड्रेस ऑफ द कंप्लेंट लिखनी है कि आपके घर का एड्रेस क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, फिर ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो ध्यान रखिएगा कि आप काम करता हुआ मोबाइल नंबर और काम करती हुई ईमेल आईडी भरें जो एकदम सही काम कर रहा हो, जिसका आप रोज़मर्रा में इस्तेमाल करते हैं। फिर आप जो है कंप्लेंट लिखेंगे कि आपकी कंप्लेंट किसके खिलाफ है, पूरे स्कूल के खिलाफ है या किसी एक बंदे के खिलाफ है। तो अभी मैंने यहाँ पर जो है स्कूल पर टिक कर दिया है, आप जो है देख सकते हैं। फिर ये लोग पूछ रहे हैं कि स्कूल का टाइप क्या है, गवर्नमेंट है या डीओई एडेड है या डीओई अनएडेड प्राइवेट स्कूल है। तो क्योंकि अभी हम आरटीई की बात कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि कोई प्राइवेट स्कूल ही होगा। फिर वह आने के बाद उन्होंने बोला है कि नाम सेलेक्ट करें स्कूल का, तो मैं अभी यहाँ पर कोई भी स्कूल का नाम सेलेक्ट कर रही हूँ, लेकिन आप वही स्कूल का नाम सेलेक्ट करिएगा जिसके खिलाफ आपको कंप्लेंट करनी है। फिर यहाँ पर नेचर ऑफ कंप्लेंट लिखा है, यानी कि अब आपको समझाना है सौ शब्दों में कि आपकी स्कूल से क्या शिकायत है। तो यह बात शायद आप हिंदी में भी लिख सकते हैं अगर आप अपना कीबोर्ड चेंज कर लेंगे तो, या फिर आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं जो भी आपकी शिकायत है कि वे आपको स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं दे रहे हैं, कॉपी किताब नहीं दे रहे हैं, या फीस मांग रहे हैं, या अन्य कोई बात है, ढंग से दाखिला नहीं हो पा रहा है, या जो भी आपकी शिकायत है, जो भी आपको लगता है कि स्कूल वाले आपके साथ गलत कर रहे हैं, तो आप वो यहाँ पर लिख सकते हैं और फिर आप प्रीव्यू पर क्लिक कर देंगे। तो ये मैंने आपको तरीका बताया कि आप किस प्रकार आरटीई के तहत स्कूल में दाखिला होने के बाद अगर आपको स्कूल से कोई दिक्कत है तो कंप्लेंट रजिस्टर कर सकते हैं। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अगर आप आरटीई के संबंधित और जानकारी जानना चाहते हैं तो Sabkishiksha को अभी सब्सक्राइब करिए, घंटी का निशान दबाना ना भूलें। धन्यवाद।